दोस्तों, कहा जाता है कि पति और पत्नी का रिश्ता काफ़ी पवित्र माना जाता है। दोस्तों, क्योंकि जब शादी होती है, शादी के समय जब साथ फेरे फिरते हैं तो उसमें पति पत्नी सात जन्म तक साथ निभाने का वादा करते हैं। मगर दोस्तों, आज की इस कहानी में एक पत्नी ने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही पति की हत्या कर दी। हेलो, नमस्कार साथियों, मैं केशव सैनी आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है प्रयागराज की। दोस्तों, आज की इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक विनती करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है प्रयागराज की। उत्तर प्रदेश में एक ज़िला पड़ता है प्रयागराज और उस ज़िले में एक थाना पड़ता है फाफामऊ। दोस्तों, उस थाना क्षेत्र में एक गांव पड़ता है Rampurgohari. उस गांव का रहने वाला एक व्यक्ति होता है जिस व्यक्ति का नाम होता है राजकुमार उर्फ मिथुन। दोस्तों, जो राजकुमार होते हैं उनके जो पिताजी होते हैं उनके पिताजी का नाम भुल्लन सिंह होता है। दोस्तों, जो राजकुमार होते हैं उनकी आयु लगभग चौंतीस या पैंतीस साल के लगभग में होती है। दोस्तों, इस घटना से तीन या चार साल पहले जो राजकुमार होते हैं उनकी शादी एक थाना पड़ता है नवाबगंज और उस थाना क्षेत्र में एक गांव पड़ता है खरगापुर। उस गांव के रहने वाली एक लड़की होती है जिस लड़की का नाम होता है फोटो देवी। उस लड़की के साथ उनकी शादी होती है। दोस्तों, जो फोटो जो फोटो देवी होती है उस लड़की का शादी से पहले ही अपनी भाभी के जो मौसेरे भाई होते हैं जिसका नाम होता है रंजीत, रंजीत के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था। दोस्तों, जो राजकुमार होते हैं इनके साथ शादी हो जाती है। शादी होने के पश्चात जो राजकुमार होते हैं वो अपने घर का खर्चा नहीं चलने के कारण वो बाहर कमाने के लिए मुंबई चले जाते हैं। दोस्तों, वो इसी तरह से अक्सर मुंबई पैसे कमाने के लिए जाते थे। दोस्तों, इसी दौरान उनका उनकी पत्नी का जो प्रेमी होता है वो उनके घर पर मिलने के लिए आया करता था। दोस्तों, इस घटना से छः महीने पहले उनके प्रेम प्रसंग को लेकर जो उनकी पत्नी होती है जिसका नाम होता है फोटो देवी, उनके प्रेम प्रसंग को लेकर एक पंचायत होती है। इसके पश्चात जो उनकी पत्नी होती है वो अपने मायके चले जाती है और इसके पश्चात जो राजकुमार होते हैं वो पैसा कमाने के लिए या मजदूरी करने के लिए मुंबई चले जाते हैं। हर बार की तरह जैसे पहले जाया करते थे इसी तरह वो मुंबई काम करने के लिए चले जाते हैं। दोस्तों, उनकी जो पत्नी होती है वो अपने मायके में रह रही थी, मगर उनका वहाँ पर भी जो प्रेम प्रसंग होता है वो जारी रहता है। दोस्तों, चौदह अप्रैल को जो राजकुमार होते हैं वो अपने घर पर आते हैं क्योंकि उनके परिवार में एक शादी होती है। शादी होने के कारण वो मुंबई से चौदह अप्रैल सन 2024 को अपने घर आते हैं। आने के पश्चात उनको पता चलता है कि उनकी पत्नी का किसी व्यक्ति के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा है। दोस्तों, जैसे ही उनको पता चलता है, दोस्तों पंद्रह अप्रैल सन 2024 को जो क्या नाम है राजकुमार होते हैं, राजकुमार अपनी पत्नी को लुभा कर लेकर आते हैं। इसके पश्चात वो अपनी पत्नी को समझाते हैं, डांटते हैं। ये बात उनकी जो पत्नी होती है उनको गलत लगती है। दोस्तों, उनको जो राजकुमार होते हैं जो भी बात कहते हैं उनको काफ़ी गलत लगती है। दोस्तों, 15 अप्रैल सन 2024 की शाम सभी लोग रात के समय सो जाते हैं। इसके पश्चात उनकी जो पत्नी होती है वो अपने प्रेमी, जिसका नाम होता है रंजीत, रंजीत को फ़ोन करती है। दोस्तों, फ़ोन कर बुला लेती है और इसके पश्चात वो अपने प्रेमी के साथ मिलकर जो उसके पति होते हैं, जिसका नाम होता है राजकुमार, उसकी गला घोंटकर हत्या कर देते हैं। दोस्तों, हत्या करने के पश्चात उसका जो प्रेमी होता है, जिसका नाम होता है रंजीत, वो वहाँ से फरार हो जाता है। दोस्तों, जो राजकुमार होते हैं, राजकुमार का जो घर होता है वो गांव से कुछ बाहर होता है, जिस कारणवश जो गांव के लोग होते हैं उनको भी इसके बारे में कुछ पता नहीं चलता है। दोस्तों, 16 अप्रैल सन 2024 की सुबह उनकी जो पत्नी होती है वो रोने लगती है और बहाने बनाने लगती है। दोस्तों, जैसे ही वो रोने लगती है अड़ोस पड़ोस के जो लोग होते हैं वहाँ पर आ जाते हैं, आकर देखते हैं तो जो राजकुमार होते हैं वो मृत पड़े हुए होते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो लोग होते हैं वो उसके परिवार वाले, जो उसके भाई होते हैं, जो राजकुमार के भाई होते हैं, उनको भी सूचना देते हैं। सूचना मिलने पर जो मृतक के परिवार वाले होते हैं वो वहाँ पर पहुँच जाते हैं और वो जैसे ही वहाँ पहुँच कर देखते हैं जो उनका भाई होता है वो मृत पड़ा हुआ होता है। दोस्तों, इसके पश्चात वो इसकी सूचना एक थाना पड़ता है फाफामऊ, उस थाने की पुलिस को सूचना देते हैं। दोस्तों, जो थाने की पुलिस होती है उसको जैसे ही सूचना मिलती है वो वहाँ पर पहुँच जाती है। दोस्तों, वो पहुँचने के पश्चात जो राजकुमार का शव होता है उसको बरामद कर लेती है। बरामद करने के पश्चात जो शव होता है उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो उससे पूछताछ करती है, जो मृतक के परिवार वाले होते हैं उनसे पूछताछ करती है। दोस्तों, पूछताछ के दौरान जो मृतक के परिवार वाले होते हैं वो बताते हैं कि जो इनकी पत्नी होती है, इनकी पत्नी के प्रेम प्रसंग को लेकर इस घटना से छः महीने पहले एक पंचायत हुई थी। दोस्तों, जो पुलिस होती है वो शक के आधार पर जो उनकी पत्नी होती है, जिसका नाम होता है फोटो देवी, उसको गिरफ्तार कर लेती है। गिरफ्तार करने के पश्चात उससे पूछताछ की जाती है। दोस्तों, वो पहले इधर उधर की बातें करती है और जब पुलिस उसके जो फ़ोन होता है उसकी कॉल डिटेल चेक करती है तो पुलिस को पता चलता है कि उसका एक रंजीत नाम के व्यक्ति के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था। दोस्तों, जो पुलिस होती है वो फिर दोबारा से उससे पूछताछ करती है तो वो इस जुर्म को कबूल कर लेती है और पूरी कहानी के बारे में बताती है। दोस्तों, इसके पश्चात जो पुलिस होती है, जो उसका प्रेमी होता है जिसका नाम होता है रंजीत, उसको भी गिरफ्तार कर लेती है। डीसीपी गंगानगर अभिषेक भारती ने बताया कि पुलिस ने 18 अप्रैल सन 2024 को इस केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने जो मृतक की पत्नी होती है, जिसका नाम होता है फोटो देवी, और उसका प्रेमी जिसका नाम होता है रंजीत, उसको गिरफ्तार कर लिया है और उन्हें दोनों को जेल भेज दिया है। दोस्तों, इनके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, आज की इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है कि आज हमारे समाज में, आज हमारे देश में जो लोग हैं वो किस तरह की हरकत कर रहे हैं। दोस्तों, आज की इस कहानी में एक पत्नी ने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही पति की हत्या कर दी।
दोस्तों, कहा जाता है कि जब शादी होती है, शादी के समय जब सात फेरे फिरते हैं तो पति पत्नी आपस में सात जन्म तक साथ निभाने का वादा करते हैं। मगर आज की इस कहानी में एक पत्नी ने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही पति की हत्या कर दी। दोस्तों, इस पत्नी को क्या सजा होनी चाहिए आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। दोस्तों, हमारा हर एक कहानी को सुनाने का उद्देश्य यही रहता है कि आपको इसके प्रति जागरूक करना है कि आप भी इस तरह का कोई भी कदम ना उठाएं। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज की जो कहानी है मैंने इसको पढ़कर तैयार किया है अमर उजाला न्यूज़, हिंदुस्तान न्यूज़, जिसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा। दोस्तों, इसी से मैंने पढ़कर जो आज की कहानी है इसको तैयार किया था। तो दोस्तों, आप सभी लोग मस्त रहें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट कहानी के साथ। धन्यवाद।